हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक न्यू रेसिपी में। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ पाँच मिनट में बनने वाली बेहद स्वादिष्ट, आसान और बहुत ही healthy काले तिल के लड्डू। अगर आप मेरे इस तरीके से इस लड्डू को बनाएंगे तो बेहद स्वादिष्ट और मुंह में घुल जाने जैसे बिल्कुल भी सख्त नहीं बनेंगे। मकर संक्रांति के विशेष अवसर पर ज़्यादातर ये काले तिल के लड्डू बनाते हैं और ये बहुत ही healthy होते हैं। मात्र पाँच मिनट में बिल्कुल घर के सामानों से ये काले तिल के लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी इस वीडियो में न्यू है फ्रेंड्स तो इस वीडियो के नीचे लाइक और सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उसे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। काले तिल के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं 200 ग्राम काले तिल। यहाँ पर काले तिल इसी प्रकार के मिलते हैं तो मैंने यहाँ पर यही लिए हैं। आप चाहे तो इसके जगह प्योर वाइट तिल का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप कोई और तिल लेना चाहते हैं यहाँ पे तो ले सकते हैं। और साथ में 200 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। 200 ग्राम तिल के लिए मैंने 200 ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने बड़े बड़े पीसेस में लिया है। आप इसके बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में कर लीजिए। ऐसा गुड़ आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। और यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़ी चम्मच एक बाउल में पानी लिया है। पानी का क्या काम है वो आगे मैं आपको बताऊंगी। अब नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं। अब सबसे पहले गैस पर एक पैन या कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई हल्का गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे ये तिल। अगर आप सफ़ेद तिल का लड्डू बनाना चाहते हैं तो यहाँ सफ़ेद तिल ऐड कीजिए। तिल को हमें हल्का भूनना होगा जिससे तिल में बढ़िया सा स्वाद आ जाएगा। तिल को इस प्रकार से लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लीजिए, क्योंकि अगर आप इसे छोड़ देते हैं तो नीचे से तिल जो है वो जल जाएगा। फिर जो इसके आप लड्डू बनाएंगे तो वो बढ़िया नहीं बनेंगे। तो सबसे ज़रूरी पॉइंट, इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर हमें हल्का ही सा भूनना है। ज़्यादा भुनने पर ये करवाहट आ जाते हैं, तो इसी तरह से आप चलाते रहिए। कुछ देर बाद आपको पता चलेगा कि तिल हल्का भून गया है। जहाँ मैं रहती हूँ कुछ इस प्रकार के तिल मिलते हैं तो मैंने वही तिल लिया है। आप प्योर वाइट तिल भी ले सकते हैं। मात्र दो से तीन मिनट लगता है लो टू फ्लेम पर तिल को भूनने में। तो ये देखिए तिल अच्छे से भून चुकी है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस तिल को यहाँ इस प्लेट में निकालेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं तिल अच्छे से भुन चुकी है, तो इसे हम साइड में रखेंगे और कुछ देर के लिए तिल को ठंड होने देते हैं। तो अब बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। फिर वापस गैस पर एक पैन या कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। घी हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे ग्रेट किया हुआ गुड़। यहाँ आप गुड़ को ग्रेट कर लीजिए या फिर बेलन की सहायता से चूर सा कर लीजिए, जिससे गुड़ जो है वो बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। जो हमें चाशनी बनानी है गुड़ की वो बिल्कुल भी सख्त नहीं होगी, क्योंकि चाशनी अगर थोड़ी सी ज़्यादा पक गई तो वो लड्डू सख्त हो जाएंगे और ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो इस बात का बिल्कुल भी ध्यान रखना है। और इसमें हम तीन से चार चम्मच के करीब पानी ऐड करेंगे। लो फ्लेम पर इसी तरह से चलाते हुए गुड़ को मेल्ट करना है। थोड़ी देर बाद देखेंगे इसमें से उबाल आना शुरू होगा।
गुड़ को हमें अच्छे से पिघलाना है। पूरी तरह से हमें इसका चाशनी नहीं बनाना है। घी डालने से दो फायदे होते हैं, एक तो लड्डू सख्त नहीं बनते हैं और दूसरा बढ़िया से शाइन आ जाती है। बस इसी तरह से हमें हल्का सा इसको चलाते हुए आप देखेंगे इसमें से बबल आना शुरू होगा। एक परफेक्ट तरीका यही है, लो टू फ्लेम पर इसी प्रकार से गुड़ की चाशनी को पकाएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें से बबल्स आने शुरू हो गए हैं, एकदम परफेक्ट है। तो इसे हम और ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो यहाँ पे हम इसे कैसे चेक करेंगे, थोड़े से पानी में कुछ इस प्रकार के इसके बूंदे डालकर देखेंगे। ये जो बूंदे हैं वो आप देख सकते हैं पानी में घुल नहीं रही है। इसका मतलब हमारी चाशनी अच्छे से तैयार हो गई है। गैस को हम ऑफ कर देंगे और इसी में हम डालेंगे हमारे भुने हुए काले तिल। इसे हम फटाफट मिक्स करेंगे। गैस बिल्कुल बंद है, गरम चाशनी में ही आपको सारे काम करने होंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। Makar Sankranti पर जो लड्डू बनाए जाते हैं वो मात्र इन्हीं चीज़ों से बनाए जाते हैं, तिल, गुड़ और घी। लेकिन ज़रा सा वेरिएशन आप अपने अनुसार भी कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालना चाहे तो इसमें डाल सकते हैं, या फिर मूंगफली या नारियल के बुरादा भी इसमें डाल करके बना सकते हैं। अच्छे से मैंने तिल को मिक्स कर लिया है। अब तुरंत ही हम इसके लड्डू बनाएंगे। यहाँ पे तिल गुड़ को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब यहाँ पे जो मैंने एक बाउल में पानी लिया है वो हाथों में इस तरह से लगा करके चिकना कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों में ऑयल या घी से ग्रीस कर सकते हैं। अब गरम-गरम में ही जब ये छूने लायक हो जाए तब इस मिक्स से अपने हिसाब से ये लड्डू तैयार करेंगे। गरम बहुत होता है तो आप हाथों में पानी या घी लगा लीजिए। उसके बाद आप इस तरह से इसे गोल करते हुए इसके लड्डू बना लीजिए। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया एक काले तिल के लड्डू तैयार हुए हैं। सेम उसी तरह से एक और लड्डू तैयार करेंगे। काले तिल के लड्डू स्वादिष्ट तो बनते ही है, साथ ही हमारे सेहत के लिए भी बहुत ही लाभदायक होते हैं। तो इसे आप बच्चों को ज़रूर दीजिए बना करके। ये देखिए हमारा दूसरा लड्डू भी तैयार हो गया है। इस लड्डू को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस फटाफट तिल गुड़ के लड्डू को बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस हाथों में घी या पानी से ग्रीस कर लीजिए, फिर उसके बाद थोड़ा सा पोर्शन लेकर जिस शेप में आप लड्डू बनाना चाहें छोटा बड़ा बना लीजिए। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बाकी के लड्डू इसी प्रकार से सारे बनाते जाएंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, सुपर टेस्टी और बहुत ही healthy ये काले तिल गुड़ के लड्डू बनकर तैयार हो गया है। ये लड्डू कई सारे पूजे पाठ में भी इस्तेमाल होते हैं और ये लड्डू बहुत खास होते हैं। बिना ज़्यादा मेहनत किए आप इस लड्डू को बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, Makar Sankranti Special kale til gud ke laddu बनकर तैयार हो चुके हैं। हमारे बहुत ही स्वादिष्ट, क्विक एंड ईजी और बहुत ही healthy til gud ke laddu को ज़रूर बनाइए। इन सर्दियों में फटाफट से बना करके इस तरीके से आप इसे स्टोर करके आप पूरे महीने भर आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ये लड्डू पके हुए गुड़ के लड्डू है। इसका एक लड्डू आप देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट और मुंह में घुल जाने जैसा बना है।
और अगर आपने अभी तक इस वीडियो के नीचे लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक ऐसे ही पहुंचती रहेगी। इस मकर संक्रांति के विशेष अवसर पर इस तिल गुड़ के लड्डू को ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, और अपने फ्रेंड्स फैमिली को भी ज़रूर खिलाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ friends quick and easy recipe आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। विंटर स्पेशल बहुत ही स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने जैसा आज हम दो लड्डू बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही ईजी है, कोई भी इसे बना सकता है। तो चलिए friends super tasty super healthy til gud ke laddu को बनाना शुरू करते हैं। सुपर टेस्टी सुपर healthy झटपट बनने वाली तिल गुड़ के लड्डू बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे सबसे पहले डेढ़ सौ ग्राम तिल। मैंने यहाँ सफ़ेद वाली तिल लिया है, बाज़ार में दो तीन तरीके का तिल आता है। आप ये सफ़ेद वाली तिल ले लीजिए, तिल गुड़ के लड्डू के लिए ये सफ़ेद वाली तिल बढ़िया रहती है। साथ ही मैंने यहाँ लिया है डेढ़ सौ ग्राम गुड़। ये अच्छी क्वालिटी वाली देसी गुड़ होता है वो लिया है, जो थोड़ा डार्क कलर का होता है वो गुड़ ले लीजिए। इसे आप छोटे छोटे टुकड़ों में कर लीजिए। मैंने आपको बड़े साइज का गुड़ को इसलिए दिखाया है, तिल गुड़ के लड्डू के लिए ये बढ़िया गुड़ होते हैं। इस गुड़ से आपके लड्डू बिल्कुल बढ़िया बनेंगे। तो रेसो आप देख सकते हैं डेढ़ सौ ग्राम तिल के लिए डेढ़ सौ ग्राम गुड़ लिया है, तो आप दोनों चीज़ बराबर बराबर ले सकते हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन या कढ़ाई चढ़ा लेंगे। सबसे पहले हमें तिल को भूनना होगा। तो यहाँ पे सारे तिल इसमें ऐड करेंगे और तिल को इस तरह से लगातार चलाते हुए अच्छे से लो फ्लेम पर भूनेंगे। बिल्कुल भी इसे हाई फ्लेम पर नहीं भूनेंगे, वरना क्या होगा, तिल जो है बहुत जल्दी जलने लगेगी, उससे पूरे लड्डू में करवाहट आ जाएगी। बस धीमी आंच पर इस तरह से चलाते हुए भूनें, जिससे कि जो तिल दाना दाना है वो अच्छे से समान भुन जाए। ये लड्डू जो है बहुत ही टेस्टी बनते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये एक ऐसे लड्डू हैं जो महीनों भर ख़राब नहीं होंगे। तिल के लड्डू बहुत ही healthy होते हैं क्योंकि तिल में ढेर सारा कैल्शियम, फाइबर और गुड़ में आयरन होता है। इसे ज़रूर बनाने चाहिए और बच्चों से लेकर बड़ों तक खाने भी चाहिए। मकर संक्रांति की तो बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। हल्का सा देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब गैस का फ्लेम यहाँ ऑफ कर देंगे और तुरंत से इस तिल को एक बड़ी प्लेट में निकाल लेंगे। तिल को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में देख लेते हैं। वापस से गैस में वही कढ़ाई चढ़ाएंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। कढ़ाई में सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच घी। घी डालने से जो लड्डू है उनमें थोड़ा साइन आएगी और सॉफ्टनेस बनी रहेगी। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें डालेंगे हमारा क्रश किया हुआ गुड़। गुड़ को यहाँ पहले आप क्रश कर लीजिए, उसके बाद ऐड कीजिए। तो बस इस तरह से इसे हम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए गुड़ को हमें पकाना है जब तक कि इसमें से बॉयल ना आ जाए। अगर हम इसमें गुड़ के बड़े बड़े पीसेस डालते हैं तो क्या होता है, ये जो गुड़ है थोड़ा समय ले लेता पकने में और फिर जलने लगता, तो उससे हमारे लड्डू में करवाहट आ जाती है और लड्डू सख्त हो जाते हैं। अब यहीं पे हम इसमें डालेंगे दो चम्मच पानी, जिससे कि फटाफट गुड़ मेल्ट हो जाए। तो ज़्यादा यही प्रॉब्लम हो जाती है, अगर आप गुड़ को ज़्यादा पका लेते हैं तो वो लड्डू ज़्यादा सख्त हो जाती है। अगर आप कम पकाते हैं तो ये लड्डू प्रॉपर शेप में नहीं ले पाती है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है।
जितने अच्छे से आप गुड़ को फेंटेंगे उतने ही हल्के हल्के आपके तिल गुड़ के लड्डू तैयार होंगे। तो ये देखिए गुड़ में एक बॉयल आ गया है। बस इस तरह से चलाते हुए गुड़ का कलर थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। इस गुड़ को बहुत देर तक बिल्कुल भी नहीं पकाना है। जब तक गुड़ पक रहा है तब तक आप यहाँ गैस का फ्लेम धीमा कर दीजिए। बढ़िया सा उबाल आ गया है गुड़ में। अब यहाँ गुड़ को चेक करेंगे। तो उसके लिए आप लीजिए एक कप में पानी और पानी में थोड़ा सा गुड़ की चाशनी को इस तरह से डालकर देखेंगे। तो ये देखिए पानी में ये चाशनी जम गई है, यानी कि हमारी गुड़ की चाशनी बन चुकी है। अगर आपकी चाशनी इस तरह से ना जमे तो आप थोड़ा सा चलाते हुए और पका लीजिए। कुछ क्षण बाद देखेंगे वो पानी में इसी तरह से डालकर वो जम जाएगी। अब इसमें हम मूंगफली ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पहले से मूंगफली को क्रश करके रखा था, वो इसमें हम ऐड करेंगे। बिल्कुल बढ़िया सा कलर चेंज हो गया है, पहले से आपको डार्क दिख रहा होगा। अब यहाँ गैस ऑफ कर देंगे और ये हमारा रोस्टेड तिल इसमें ऐड करेंगे। अब अच्छे से करेंगे मिक्स। गैस ऑफ करने के बाद ये सारे प्रोसेस आपको फटाफट करने हैं, नहीं तो ये गुड़ जो है वो जमना शुरू हो जाएगा। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर से ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो ये हमारे तिल के साथ गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है, तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तिल गुड़ को प्लेट में निकाल लिया है। ये गुड़ अभी गर्म है, सावधानी से हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो उसके लिए ले लीजिए एक बाउल में पानी और ये पानी हाथों में इस तरह से लगा लीजिए ताकि लड्डू का शेप अच्छे से कर पाएंगे और ये गुड़ आपके हाथों में चिपकेगा भी नहीं। अब इसके थोड़ा सा पोर्शन उठाइए। ये प्रोसेस आपको बहुत ही सावधानी से करनी है। ये गुड़ थोड़ा गर्म रहता है तो आप हाथों में पानी लगाकर तब इसके लड्डू बनाएं, नहीं तो ये गुड़ हाथों में चिपक जाते हैं। तो बिना हवा लगे इस तरह से गोल करते हुए एक तिल गुड़ के लड्डू मैंने बना लिए हैं। तो आप देख सकते हैं बिना चिपके एक तिल गुड़ के लड्डू तैयार हो गया है। तो इसे हम साइड में रखेंगे। सेम उसी प्रोसेस से एक पोर्शन लेंगे और ये मिश्रण थोड़ा गर्म रहता है, इसे भी सावधानी से इसका लड्डू का शेप बनाएंगे। अगर आपके घर में कोई दूसरा मेंबर है तो आप उनकी सहायता लेकर दो तीन मेंबर के साथ बनाएं तो उससे क्या होगा, हमारे गुड़ ठंडा होने से पहले हमारे लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारे दूसरे तिल गुड़ के लड्डू अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। तो बाकी सेम प्रोसेस से इसी तरह से सारे लड्डू हम बना लेंगे। बस हाथों में थोड़ा सा पानी से ग्रीस कर लीजिए, उसके बाद आप लड्डू बनाइए, तभी आपके तिल गुड़ के लड्डू सही से बनेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे तिल गुड़ के लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं एकदम मिनटों में बिना किसी मेहनत ना झंझट के आप इसे कितनी आसानी से तैयार कर सकते हैं। वो भी घर के सामानों से इतनी आसानी से तिल गुड़ के लड्डू बनकर तैयार हो जाती है। ये हमारे Makar Sankranti स्पेशल हलवाई स्टाइल तिल गुड़ के लड्डू मिनटों में बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे बनाकर एक दो महीने भर भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये लड्डू ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, मकर संक्रांति पर इस तिल गुड़ के लड्डू को ज़रूर बनाइए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। या फिर कभी भी आपका मन करे इसे बनाकर स्टोर कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो के नीचे लाइक और सब्सक्राइब का बटन नहीं क्लिक किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। सभी लड्डू एकदम प्रॉपर तैयार हुए हैं, आप देख सकते हैं कलर, टेक्सचर, ये लड्डू एकदम प्रॉपर बना है। तिल गुड़ के लड्डू को एक बार ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा।
और मुझे कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, तिल गुड़ के लड्डू आपको कैसी लगी। और ये रेसिपी अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।